JK News Today में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज Diwali है और JK News Today की तरफ से आप सबको हार्दिक शुभकामनाएं। एक छोटा सा ट्रिविया आज Diwali वाले दिन आपके लिए लेकर आए हैं कि Diwali ka asli naam kya hai या द्वापर युग से पहले दीपावली को क्या बोला जाता था, उसका नाम क्या था। आइए देखते हैं।
दीपावली भी भारत में एक देव पर्व के रूप में मनाया जाता है। ये ज्योति श्रृंखला पर्व है। धनतेरस से लेकर भैया दूज तक पंच दिवसीय ज्योति श्रृंखला पर्व। आदिकाल में इसको ज्योति श्रृंखला पर्व ही कहते थे। दीपावली बाद में नाम हुआ। राम के साथ तो त्रेता में जुड़ा ये पर्व, उसके पहले ये ज्योति श्रृंखला पर्व जिसमें नदी पर जाकर के हम सभी भारतीय दीप पर्व उत्सव मनाते थे और दीपदान का भी बड़ा पुराणों में महात्म्य लिखा है, तो दीपदान भी करते थे। मार्गे दीपदानम, रास्ते में दीपदान करते थे। देवालय दीपदानम, मंदिर में भी दीपदान करते थे। तो दीपदान हमें नरक लोक से मुक्ति दिलाता है। नरक चतुर्दशी को जो विशाल बद्रीनाथ भगवान जी के तीर्थ स्थान पर दीपदान करता है, शास्त्रोक्त है कि वह नरक में कभी नहीं जा सकता। ये हमारे जितने पर्व हैं, ये मनुष्य के अंतराकरण को और बाह्यकरण को संशोधन के लिए बने हैं। उत्थान हो, अध्यात्म उत्थान हो, व्यक्ति की आध्यात्मिक ऊर्जा बढ़े, इसके लिए हमारे देव पर्व निश्चित ही वो हैं और ये आदिकाल से निश्चित है। ऋषि परंपरा के अंतर्गत, शास्त्र के अंतर्गत निश्चित और निर्धारित हुए हैं। इसको किसी साधारण मनुष्य ने इनकी योजना नहीं की।